Hello everyone, welcome to our YouTube channel keep it simple. आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि Debt Mutual Funds क्या होते हैं और इनकी SEBI द्वारा निर्धारित की गई 16 कैटेगरीज की डेफिनेशंस क्या है। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें Debt Mutual Fund की, तो जब आप Debt Mutual Fund में पैसा लगाते हैं तो असेट मैनेजमेंट कंपनी उस पैसे को फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट करती है। फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट जैसे कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज हो गए, कॉर्पोरेट डिपॉजिट हो गए, ट्रेजरी बिल हो गए या बॉन्ड्स हो गए, जहां से कि फिक्स्ड इनकम जनरेट होती है, वहां पे सरप्राइजेस नहीं होते इक्विटी मार्केट की तरह। और अगर हम बात करें इनकी कैटेगरीज की डेट फंड्स की, तो कुछ साल पहले इसकी कैटेगरी में कोई सिमिलैरिटी नहीं थी, यूनिफॉर्मिटी नहीं थी, और कोई भी कंपनी, वो मान लो कि दो कंपनीज हैं, वो सेम ही इंस्ट्रूमेंट में पैसा लगा रही हैं, लेकिन वो अपनी स्कीम का नाम डिफरेंट लगते रखते थे, फैंसी सा रख देते थे, तो लोगों को कंपेयर करने में बड़ी प्रॉब्लम होती थी। तो 2017 में SEBI ने क्या किया कि एक सर्कुलर जारी किया और उन्होंने डिफाइन कर दिया कि भाई अब से जितने भी Debt Fund इशू होंगे या इवन पास्ट में इशू हुए हैं, उनको हमें इन 16 कैटेगरीज में डिफाइन करना पड़ेगा और उनकी एक स्ट्रिक्ट डेफिनेशन होगी। अगर आप उस किसी कैटेगरी को एक पर्टिकुलर नाम देते हैं तो जो उसकी डेफिनेशन होगी उसके अकॉर्डिंग ही आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो हम उन सब कैटेगरीज के बारे में डिस्कस करेंगे। बट ये करने का पर्पस जो SEBI का था उसका ये था कि भाई एक तो यूनिफॉर्मिटी लाई जा सके स्कीम में, ताकि लोग उसको कंपेयर कर सकें जैसे उनकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से, ताकि दो कंपनी मान लो कि एक आदित्य बिरला ग्रुप का Debt Fund है और एक निपॉन का है, तो आप उनको कंपेयर कर सके। अगर उनका नाम सेम होगा स्कीम का तो आप तभी कंपेयर कर पाएंगे। और इसके अलावा इन्वेस्टर को इससे आसानी हुई कि भाई अगर जैसे उनके जो भी Financial गोल हैं या रिस्क एबिलिटी है उसके अकॉर्डिंग वो पैसा लगा सकते हैं। तो अब अगर हम बात करें कि ये कौन सी स्कीम है, तो सबसे पहली स्कीम है Overnight Fund, जिसमें कि अगर जो असेट मैनेजमेंट कंपनी है वो एक दिन की मैच्योरिटी पे पैसा लगाती हैं तो उनको Overnight Fund बोला जाता है। और अगर वो अप टू 91 डेज यानी कि ऐसे इंस्ट्रूमेंट में पैसा लगाती हैं जिसमें कि मैच्योरिटी इक्यानवे दिन तक की होती है, उसको Liquid Fund बोला जाता है। और वहीं अगर maturity तीन से छह महीने की हो एवरेज, यानी कि वेटेड एवरेज maturity, तो उसको Ultra Short Duration Fund बोला जाता है। और अगर छह से बारह महीने हो जाए इसकी अगर ओवरऑल टाइम पीरियड, तो उसको Low Duration Fund बोला जाएगा। और अगर एक साल के अंदर वो किसी भी ड्यूरेशन का Debt Fund है तो उसको Money Market Fund बोला जाएगा। तो अगर हम एग्जाम्पल लें, अगर आप Low Duration Fund की कैटेगरी वाले किसी फंड में, किसी भी कंपनी के फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो वो कंपनी आगे उन्हीं इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं जिनकी की Macaulay duration यानी कि वेटेड एवरेज जो ड्यूरेशन है वो 6 से 12 महीने होगी। और आगे बात करें तो छठी जो इसमें कैटेगरी है वो है Short Duration Fund, जिसमें कि एक से तीन साल तक एएमसीज इन्वेस्ट कर सकती हैं। और अगर वो तीन से चार साल करना चाहती हैं तो उनको मीडियम Duration Fund उसमें जाना पड़ेगा उस कैटेगरी में। और मीडियम टू लॉन्ग टर्म में चार से सात साल तक वो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं। और लॉन्ग Duration Fund में अगर ये जो ड्यूरेशन है वो सात साल से ज्यादा है तो उस फंड को बोला जाएगा लॉन्ग Duration Fund. और डायनामिक बॉन्ड फंड होता है जिसमें कि किसी भी ड्यूरेशन के पीरियड में, यानी कि एक दिन से लेकर सात साल या दस साल पंद्रह साल जितनी भी टाइम के लिए अगर डेट स्कीम्स हैं जिसमें कि कंपनी ने पैसा लगाया हुआ है तो उसको डायनामिक बॉन्ड फंड बोलेंगे। और उसके अलावा अगर हम नेचर ऑफ इन्वेस्टमेंट पे बात करें तो पहली इसमें है जिसको कि ग्यारहवीं स्कीम बोलेंगे कॉर्पोरेट बॉन्ड फंड। इसमें 80 परसेंट से ज्यादा पैसा आपका हाईएस्ट रेटेड कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में लगा होना चाहिए। इसके अलावा जो नेक्स्ट स्कीम है बारहवीं क्रेडिट रिस्क फंड, इसमें अगर आप हाई रेटेड इंस्ट्रूमेंट में पैसा नहीं लगाते, यानी कि पैंसठ परसेंट या उससे ज्यादा पैसा आपका हाई हाईएस्ट रेटेड इंस्ट्रूमेंट से नीचे वाले असेट्स क्लास में लगा हुआ है तो उसको क्रेडिट रिस्क फंड बोलेंगे। इसके अलावा अगर आप सिर्फ डेट इंस्ट्रूमेंट बैंक के या पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स के या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में लगाते हैं तो उसको बैंकिंग एंड पीएसयू फंड बोला जाएगा। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी में अगर आप लगाते हैं 80 परसेंट से ज्यादा अपना पैसा तो गिल्ट फंड उसको बोला जाता है। और एक होता है gilt fund with ten year constant duration, जिसमें कि गवर्नमेंट सिक्योरिटी में 10 साल की फिक्स मैच्योरिटी के साथ पैसा लगाया जाता है। और लास्ट स्कीम है फ्लोटर फंड। ये वो होती है कि अगर आपकी जो रेट्स है इंटरेस्ट की वो अगर फ्लोट करती रहती है और आपने पैंसठ परसेंट या उससे ज्यादा ऐसी असेट्स में पैसा लगा रखा है तो उसको फ्लोटर फंड डेट स्कीम बोला जाएगा। होपफुली आपको ये वीडियो कुछ हेल्प करेगा लर्निंग में। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि सिमिलर वीडियो मैं इक्विटी स्कीम्स पे भी लेके आऊं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और मैं वीडियो लेके आऊंगा। Thanks so much for watching the video and God bless you all.